जै जिनेंत गुरु वंदन सुट्र, तिक्कोतों का पार्ट क्या होता है? इसके एक एक शब्द का शाब्डिक अर्थ क्या है? और गुरु वंदन सुट्र का भावार्थ क्या है? आज के इस विडियो में हम ये सीखने का प्रयास करेंगे मैं हूँ बन्मन भंडारी और आप है मेरे चैनल गुरु इन देव पर आईए देखते हैं तिकोतो का पाट क्या है तिकोतो आयाहिनम पयाहिनम करेमी वंडामी नमम सामी सक्कारेमी सम्मानेमी कलानम मंगलम देवयम चैयम पजवस सामी मथेन वंडामी यह था तिकोतो का पाट जिसकी तीन बार गुरु भबन्तो को वंदना की जाती है आईए अब चलते हैं शाब्दिक अर्थ की ओर गुरु अंदन सुत्र तिकोतो के पाट में जिन शब्दों का प्रयोग हुआ है वो मूल शब्द क्या है और उसका अर्थ क्या है इसको हम अब हम समझेंगे मूल शब्द जो इसमें आये हैं तिकोतो यानि तीन बार आयाहिनम दक्षिन ओर से पयाहिनम प्रदक्षिना करे मी करता हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ अलान रूप, मंगलम, मंगल रूप, देवियम, धर्म देव रूप, चेयम, क्यान वन्त, अथ्वा सू प्रशस्त मन के हेतू रूप की, पज्जुवास्वामी पर्युपासना सेवा करता हूँ, मथेन नत मस्तक नमाकर, वंदामी वंदना करता हूँ, ये तो थे शब्द और मोल शब्द के अर्थ, अब हम बात करते हैं भावार्थ की, नमस्कार सुत्र का जो भावार्थ है, उसकी, अब हम बात करते हैं, और वो हे, हे पुझ, दोनों हाथ जोड़कर, दाहिनी ओर से, तीन बार पदक्षिना करता हूँ, आपका गुनगाम इस्तुति करता हूँ, प पांच अंग नमा कर नमस्कार करता हूँ, आपका सत्कार करता हूँ, आपको सम्मान देता हूँ, आप कलान रूप हैं, मंगल रूप हैं, आप धर्म देव स्वरूप हैं, ज्यान वन्त हैं, अथ्वा मन को प्रशस्त बनाने वाले हैं, एसे आप गुरु महाराज की परिव पासना, सेवा करता हूं और मस्तक नमा कर आपको वंदन करता हूं भावार्थ के बाद अब इस गुरु वंदन सुत्र तिकोदों के पाध्च सम्मंदित कुछ प्रश्ना सामानी बनते हैं उन प्रश्नों की बाद करता हूं आदक्षिन प्रदक्षिना किसे कहते हैं दोनों हातों को जोड़ कर अपने दाय कान के उपर की तरब ले जाते हुए बाय कान के ओर ले जाना इस तरह मस्तक के चो तरब गुमाना आदक्षिन प्रदक्षिना आवर्तम कहलाता है ये आदक्षिन प्रदक्षिना तीन बार क्यों की जाती है? मन, वचन और काया से वंदनी की परिउपासना करने के लिए तीन बार आदक्षिन प्रदक्षिना की जाती है वंदना तीन बार क्यों की जाती है? वंदनी में रहे ज्ञान, दर्शन और चारित्र इन तीन गुणों की प्राप्ति के लिए वंदना तीन बार की जाती है सत्कार किसे कहते हैं अरंत, अरिहंत, आदी की इस्तुति करना, उनका स्वागत करना, उन्हें वस्त्र पात्र आदी सेवा देना सत्कार कहलाता है सम्मान किसे कहते हैं? अरंत, यशी आदी को बड़ा मानना, उन्हें उचा आसन देना, रदय में उनके प्रतीभक्ती भाव और बहुमान होना सम्मान कहलाता है परिवपासना कितने प्रकार की होती है? परिवपासना तीन प्रकार की होती है नम्ड आसन से सुनने की इच्छा सहित वंधनिय के सम्मुक हाद जोड़कर बेठना काईक परियूपासना कहलाती है उनके उपदेश के वचनों का वानी द्वारा सत्कार करते हुए समर्थन करना वाचिक परियूपासना कहलाती है उपदेश के प्रती अनुराग रखते हुए एक आग्र चित रखना मानसिक परियुपासना है परियुपासना करने से क्या लाब है? शुद्र चारित्र पालने वाले स्रमन निर्गन्थों की परियुपासना करने से अशुप कर्मों की निर्जरा और महान पुन्यों का उपारजन होता है पांचांग शब्द का प्रयोग होता है तो ये पांचांग शब्द कौन से होते हैं तो दो गुटने, दो हाथ और एक मस्तप ये पांचांग कहलाते हैं वंधना कितने प्रकार की होती है? वंधना तीन प्रकार की होती है सामान्य जिसे जगन्य वंदना कहते हैं मद्यम वंदना और उतकर्ष्ट वंदना सामान्य जगन्य वंदना कौन सी है मथेन वंदना में कहते हुए हाद जोड़कर जुकना सामान्य जगन्य वंदना है क्योंकि ये बहुत संक्षिप्त वंदना है तो फिर मद्यम वंदना कौन सी है? गुरु वंदन तिकोतों के पार्ट से वंदना करना मद्यम वंदना कहलाती है उत्करस्ट वंदना कौन सी है? इच्छामी खमासमणों के पार्ट से वंदना करना उत्करस्ट वंदना कहलाती है यह मात्र उभैकाल पतिकमन में ही की जाती है संसतियों के दर्शन के लिए जाते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो संसतियों के पास जाते समय मुख्य पाँच बातों का ध्यान रखना चाहिए सचित का त्याव हो, अचित का विवेक हो, उत्तरासंग, अंजली करण और मन की एक आगरता हो तव हमेशन सत्यों के पास जाते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए वीडियो अंतर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जै जिनेंद्र